क्रैस्ट थेनिम की कटिंग का अपडेट है ये वीडियो देखिए ये दो इंस का मैंने ये कटिंग लगाया था और अब इसमें ये इतना बड़ा हो गया है इसमें फूल भी आने चालू हो गया है तो इसमें एक थोड़ा से फ्लावर बुष्टर डाल दिया मैंने और देखि इसके रूट डेमेज नहीं होने चीए और इसमें जो हमने खाट डाला था इसमें जातर तो मैं और गयनिक यूज करता हूँ पर इसमें मैंने थोड़ा सा डियेपी डाला था तो कटिंग लेट लगाने के चलते ज्यादा घना तो नहीं हुआ है और मैंने फिर मोहमाया में पड़िके पिंचिंग भी नहीं किया इसका और ये इसमें कलियां आ रही है तो इसके कच्रे निकाल देता हूं मैं अब यह देखिए इसके टिप्स पर देखे कलियां आ गई है तो मैंने इससे ज्यादा छेड़ चाड़ या पिंच करना समझ अच्छा नहीं समझा क्योंकि अब ने देखा इसके साथ और लगाया थे वह आपको दिखाता हूं देखिए यह कैए मैंने एक पोली डेक में चार पांच टीग और लगा रख़या है जो यह आप डिखाता हूं मैं उसकी कटिंग का आं यह है कि इसमें चाहर पांट सक्टेंग है इसे और काटऊं गार अभ्लावर सक्ट करण चाठेश को करूंगा कर दो भी खोलोग उसमें प्लावरिंग नहीं होता पर देखिए इससे पहले इसमें फैलावरिण हो गया है। इसमें सक्र्ष भी आयो हमें नियुकल लेकिन फैलावरिण इसमें होने लगा है और इस पर इस पार इस इन सारे प्लाइट्र नहीं किया है तो आपने अगर प्रोनि क क्या होता आपका तो प्लांड गला फैला grandi तक यह फरवरी मार्च तक तो चलता ही है, मार्च के बाद इसमें डॉर्मेंसी चालू होती है, तो उसके बाद आप इससे साइड में रख दें, और सिर्फ पानी दें, तो उससे अगले साल के लिए बच जाता है, यह मेरा एक साल पूराना यह प्लांट है, अब देखे इसमे अब आप मैं फ्लावरिंग चालू है, तो मैं इससे भी ज्यादा पिंच नहीं किया है, पूरून नहीं किया है,